नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं sameer wankhede, और sameer wankhede के साथ हम लोग चर्चा करेंगे नवाब मलिक किस तरह से अब फंसते दिखाई पड़ रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था कि जो भाषा नवाब मलिक इस्तेमाल कर रहे थे उस भाषा, उसी भाषा पे, क्योंकि आपको याद होगा मैंने दो दिन पहले एक लेक्चर रिकॉर्ड किया था, उस लेक्चर में मैंने ये बताया था कि खग की भाषा खग जानता है, पॉलिटिशियन की भाषा में पॉलिटिशियन ही जवाब दे सकता है। इसलिए जब नवाब मलिक का ये पूरा ड्रामा चरम पर चल रहा था तो नवाब मलिक को शांत करने के लिए उधर से आ, उप पहले पूर्व मुख्यमंत्री भाजपा सरकार ने जवाब देना शुरू किया, और जब उन्होंने जवाब देना शुरू किया तो नवाब मलिक ने ड्रामा करना वही शुरू किया कि हम उनको नोटिस कर रहे हैं, हम उनके खिलाफ डिफेमेशन का केस डालेंगे और डिफेमेशन पाँच करोड़ का, या वो अपना स्टेटमेंट वापस लें, जो उनके दाऊद इब्राहिम के साथ संबंधों की चर्चा करनी शुरू की थी। अब नवाब मलिक उस मामले में तो शांत हो गए, लेकिन सरकारी कर्मचारी के खिलाफ जब कोई पॉलिटिशियन इस तरह का और सत्ताधारी पॉलिटिशियन इस तरह के सवाल करना शुरू करता है, इस तरह के स्टेटमेंट देना शुरू करता है, तो हम सब जानते हैं कि सरकारी कर्मचारी की जान जितना करप्ट होता है उतनी ही जान उसकी छोटे पिंजड़े में होती है। वो जानता है कि मेरे मेरी जान किस पिंजड़े में, करप्शन के पिंजड़े में रखी हुई है और करप्शन का पिंजड़ा मुझे कभी भी घोट कर मार सकता है। उसको स्पेस बहुत कम होता है। ये खास तौर से मैं कह रहा हूं करप्ट ऑफिसर्स की खास बात है। इसीलिए करप्ट ऑफिसर्स पॉलिटिशियंस के और गुंडों और बदमाशों और जो क्रिमिनल्स होते हैं, क्रिमिनल्स के आगे एक हद तक झुकते हैं और शरीफ आदमी को कहीं ना कहीं परेशान कर एक्सटॉर्शन करते हैं। लेकिन sameer wankhede के खिलाफ भी वही हथकंडा अपनाया था नवाब मलिक ने और sameer wankhede को प्रेशर में लेने की कोशिश की। sameer wankhede अगर थोड़ा सा भी करप्ट होता और ज़्यादा करप्ट होता तो छोटे पिंजड़े में होता और sameer wankhede फंसना फंसना और फंसते चले जाते। इस मामले में sameer wankhede डट कर खड़े हो गए। उन्होंने केंद्र की एनसीबी, केंद्रीय एनसीबी को चिट्ठी लिख डाली और उस चिट्ठी में ये कह दिया कि ये चूंकि इंटरनेशनल मामला है, नेशनल मामला है, कई स्टेटों से जुड़ा हुआ है और ये एक बड़ा रैकेट है, इसलिए इसका इन्वेस्टिगेशन केंद्र के द्वारा किया जाना चाहिए, कोई राष्ट्रीय या केंद्रीय एजेंसी के द्वारा किया जाना चाहिए। sameer wankhede खुद एक क्षेत्र के अधिकारी हैं, इसलिए वो ट्रांसफ़र हो गई जांच। हालांकि Nawab Malik को ये लगा कि उनकी जीत हो गई, sameer wankhede तो कम से कम हटे, लेकिन sameer wankhede in subordination of Sanjay Singh आ गए। संजय सिंह तो और ज़्यादा खतरनाक अधिकारी बैठा दिए, sameer wankhede हो सकता है कि उतनी ज़्यादा अप्रोच न रखते हों, उतनी ज़्यादा पावर न रखते हों और उस एंगल से इन्वेस्टिगेशन न कर पाते हों। कॉमनवेल्थ गेम के मास्टर के, के, के को उजागर करने के मास्टरमाइंड संजय सिंह, उन्होंने जो खेलना शुरू किया है, <clears throat> जो पूछताछ शुरू की है, उसमें प्राइमा फेसाई ये पता लगने लगा कि अब नवाब मलिक ये टैक्टिक्स अपना रहे थे, sameer wankhede को फंसाने का प्रयास कर रहे थे और अपनी इस गंदी राजनीति से अपने दामाद sameer khan को बचाने के लिए Aryan khan की आड़ में खेल खेल रहे थे। sameer khan ने भी, sameer khan की पत्नी ने यानी कि नीलोफर ने sameer wankhede के परिवार को नोटिस जारी किया है पाँच करोड़ रुपए की डिफेमेशन का, और कहा है कि भाई ड्रग्स के केस में हम बंद, मेरा पति बंद ज़रूर था, छूट भी गया है, छूट से मतलब बेल पर है, लेकिन साहब जो जो आरोप हैं वो गलत हैं और sameer wankhede परिवार उनके खिलाफ गलत तरीके से या देवेंद्र फडणवीस उनके खिलाफ गलत तरीके से ये सब कुछ नरेट कर रहे हैं, इसलिए देवेंद्र फडणवीस उनको पाँच करोड़ रुपए दें। हालांकि वो मैंने पहले भी कहा था ये बंदर घुड़की है, केवल मीडियाबाजी है, इसका कोई परिणाम नहीं निकलने वाला और इसका कोई हल नहीं निकलने वाला। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी केस फाइल्ड है, वो के कोर्ट में लिस्पेंडेंस है, चार्जशीट सबमिट की जा चुकी है, चार्जशीट में कम या ज़्यादा आम पब्लिक का रिकॉर्ड बन चुका है और आम पब्लिक के रिकॉर्ड में जो स्टेटमेंट जाते हैं उनका कोई बहुत बड़ा प्रभाव नहीं होता, उसको डिफेमेशन नहीं माना जाता, कानूनन नहीं माना जाता। अब सवाल यहां पर पैदा होता है कि कल हाई कोर्ट ने भी इसी मामले में, जो मैंने अभी बताने जा रहा हूं कि शैल वाले मामले में, शैल और गोसावी के मामले में वो जो मैटर निकलने वाला है, जो स्टेटमेंट शैल ने दिया था और ये कहा था कि ऑलरेडी sameer wankhede Shahrukh Khan को फंसाना चाहते थे, इतनी इतनी बड़ी आ, वो एक्सटॉर्शन की रकम लेना चाहते थे, साथ में कहा था कि आम, इसकी शाहरुख खान की जो पीए है वो दुरानी, उसने तेईस लाख रुपए, चौबीस लाख रुपए, किसी ने कहा तैंतीस लाख, किसी ने कहा अड़तीस लाख रुपया दिया और कहा कि मेरे सामने गोसावी ने sameer wankhede को फ़ोन किया, उस समय वो पैसा लिया गया, फ़ोन किया और ये भी स्टेटमेंट दिया कि Aryan khan उस क्रूज में कहां पर अकेला बैठा हुआ था, वो बेचारा उनके बीच में नहीं था। इन सब पर प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन, चूंकि वीडियो वहां की रिकॉर्डेड थी, वो वीडियो सामने आ गई। और जब आप कहते हैं कि फ़ोन किया गया तो आप समझ लीजिए कि उस समय कहीं ना कहीं झूठ बोलने वाले की चूक हो ही जाती है और फ़ोन रिकॉर्ड तो किसी भी कंपनी पर सार्वजनिक डॉक्यूमेंट बन सकता है, उसको निकाला जा सकता है, उसको पकड़ा जा सकता है। इसलिए वो बहुत बड़ा इशू नहीं है उसका इन्वेस्ट क्रॉस इन्वेस्टिगेशन करना। और चूंकि केंद्रीय एसआईटी बैठी हुई है, महाराष्ट्र पुलिस भी कर रही है, तो शैल के स्टेटमेंट जो आए उनसे जो परिणाम निकल कर आए उससे साफ लग रहा है कि अब नवाब मलिक का खेल खुल गया। इससे पहले डिफेमेशन का केस जो sameer wankhede के पिता ने डाला था, उस डिफेमेशन के पिता के केस में भी एक नया मोड़ आया। जो नवाब मलिक को कहा गया था कि भाई जिस सर्टिफिकेट के आधार पर उनके बर्थ सर्टिफिकेट sameer दाऊद wankhede लिखा हुआ है, वो sameer दाऊद wankhede वो एक मुस्लिम है, उसको जरा दिखाओ। आज नवाब मलिक के वकील ने वो न्यायालय में, कल नवाब मलिक के वकील ने वो न्यायालय में प्रस्तुत किया हाई कोर्ट में। मैं आपको इससे पहले बता दूं कि आपको याद होगा कि मोहित कंबोज वाले मामले में मोहित कंबोज ने लोअर कोर्ट में मुकदमा डाला था और लोअर कोर्ट ने नवाब मलिक के खिलाफ मोहित कंबोज के मामले में नोटिस जारी कर दिया और केस फाइल कर लिया था, यानी कि क्रिमिनल डिफेमेशन का केस फाइल हो गया था। ये मैं हाई कोर्ट के डिफेमेशन की बात कर रहा हूं जो कि sameer wankhede के पिता ने फाइल किया था और उसमें नोटिस हो गया था। हालांकि दोनों तरफ की बातें चल रही हैं, कोर्ट ओरल स्टेटमेंट देता है। कोर्ट ने आज कल उनसे कहा कि भैया एक बात ये बताओ कि जो सर्टिफिकेट प्रस्तुत किया गया है ये तो वेरीफाइड है, इस पर तो आ, ये ये सर्टिफाइड नहीं है, इसकी कॉपी पर विश्वास नहीं किया जा सकता। जो सर्टिफिकेट है उसमें मुस्लिम शब्द का जरा इंटरप्रिटेशन करके दिखाइए कि मुस्लिम कहाँ लिखा हुआ है। अगर आप समीर नाम लिखने से उसको मुस्लिम बता रहे हैं तो ऐसा तो नहीं होता। जो सर्टिफिकेट होता है उसमें जाति लिखी होती है, वो जाति और संप्रदाय भी लिखा होता है। उस जाति संप्रदाय में कहीं मुस्लिम शब्द इस्तेमाल किया गया है तो मुझे बताइए। कोर्ट ने बड़ा हड़काते हुए उनके वकील को कहा कि आप ये झूठ, ये डॉक्यूमेंट जो प्रस्तुत कर रहे हैं ये फोर्ज डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट पर न्यायालय विश्वास नहीं कर सकता। फिर से उनको समय दिया और उनके वकील ने भी ये माना कि नहीं साहब हमसे गलती हो गई है, हम इस डॉक्यूमेंट के आधार पर जो स्टेटमेंट स्टेटमेंट और ट्वीट श्वीट यूज चल रहे थे वो ठीक नहीं थे। आप समझ सकते हैं कि न्यायालय में एक तरफ डिफेमेशन का केस पक्का होता जा रहा है, दूसरा मोहिन, मोहित कंबोज वाले मामले में डिफेमेशन का केस शुरू हो गया, क्रिमिनल डिफेमेशन का केस शुरू हो गया जिसमें सजा के प्रावधान है। और हाई कोर्ट ने भी अब नवाब मलिक को यह माना कि जिन आधारों पर नवाब मलिक बोल रहे हैं प्राइमा फेसाई ये मालूम पड़ रहा है कि वो बात ठीक नहीं है, वो फोर्ज बातें कर रहे हैं, फोर्ज डॉक्यूमेंट के आधार पर बात कर रहे हैं जिसमें कोई जान नहीं है। इधर जो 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 शैल वाला मामला था जहां से कमजोर करने का प्रयास किया गया था, शैल ने जो स्टेटमेंट दिया था जिसमें उसने कहा था कि भैया ये मैं इसका ड्राइवर था और ड्राइवरी करते समय मैंने ये किया वो किया, गोस्वामी मेरे सामने एक्सटॉर्ट कर रहा था, गोस्वामी ने ही जासूसी की। गोस्वामी के बारे में मैं आपको बता दूं कि गोस्वामी एक प्राइवेट डिटेक्टिव है। प्राइवेट डिटेक्टिव सभी पुलिस फोर्सेस और सभी एजेंसियां हायर करती हैं और उसके लिए अलग से सरकारी फंड होता है, क्योंकि सरकारी अधिकारी, सरकारी अधिकारी से मतलब अगर एनसीबी सीधा पकड़ने जाएगी, अगर पुलिस सीधा पकड़ने जाएगी, पुलिस वाला इन्वेस्टिगेट करने जाएगा, जासूसी करने जाएगा, तो वो जासूसी हो नहीं सकती। इसलिए प्राइवेट डिटेक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है, जिनको मैं आपको कहूँ मुखबिर कहा जाता है। और मुखबिर बहुत बहुत क्लोज्ड होता है, वो एक सीक्रेट आदमी होता है, उसकी सीक्रेसी कभी भी न्यायालय भी नहीं कह सकता कि इसकी सीक्रेसी डिस्क्लोज करो, इवन सुप्रीम कोर्ट नहीं कह सकता कि तुम कहां से इंफॉर्मेशन लाए थे, ये किसने तुमको बताया। हालांकि sameer wankhede वाले Aryan khan के मामले में ये बात निकलकर सामने आ गई थी, क्योंकि गोस्वामी ने एक क्लिक की थी, वो इसलिए भी की होगी कि वो भी बहक गए होंगे और ये बहकाव में उसको समझ में आया होगा कि अगर ये Aryan khan बड़ा आदमी है और शाहरुख खान का बेटा है, लाओ एक सेल्फी ले लेते हैं। उसने सेल्फी ली, लेकिन वो है प्राइवेट डिटेक्टिव, उसको उसको बहुत सीक्रेट ही रहना चाहिए, तो वो सेल्फी नहीं, उसको बवाल मचाया और सामने आ गया, सेल को पकड़ लिया। सेल को दबाव बनाकर या पैसे देकर या जो भी किया गया हो, सेल का स्टेटमेंट आ गया और उसने कहा कि गोस्वामी wankhede से मिला हुआ है और गोस्वामी ने ये एक्सटॉर्शन का पैसा, उसमें 18 करोड़ की डील, 18 करोड़ में 8 करोड़ इधर और 10 करोड़ इधर, ऐसा कुछ करने का की बात बताई कि भैया ये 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 इसमें हो रहा है। और मेरे सामने फ़ोन किया गया दुरानी को, दुरानी मेरे सामने आई, दुरानी ने पैसे दिए, एडवांस पैसा दिया और, और जिस जहां पर क्रूज पर रेड डाली गई थी उस क्रूज पर Aryan khan कहीं दूर बैठे हुए थे, वो उस पार्टी, हुल्लड़ पार्टी में नहीं थे जिनके पास ड्रग्स पाए, पाए गए। अब क्रूज में तो वो कैमरे लगे हुए थे और वो उसकी रिकॉर्डिंग थी, उससे ये साफ साफ निकल आया कि नहीं साहब ये तो उस हुल्लड़ पार्टी के साथ ही थे, अलग से कहीं से नहीं बैठे हुए थे। इसलिए सेल का स्टेटमेंट प्राइम फेसी ये पकड़ गया। दूसरी बात उसने कहा कि फ़ोन किया गया था, फ़ोन पर जब एसआईटी बैठी केंद्र की, यानी कि संजय सिंह बैठे या जो एक्सटॉर्शन वाले मामले में एक एसआईटी अलग से बैठी, एसआईटी ने कॉल रिकॉर्ड्स निकलवाए कि भाई इनकी इनकी आपस में बात हुई क्या। उन कॉल रिकॉर्ड्स में कहीं पर भी गोस्वामी और wankhede की उस समय, जिस समय ये चर्चा की गई, जिस समय ये बताया गया कि इस इस समय पर <clears throat> इनकी आपस की बात हुई और बात करके ये आगे कार्यक्रम चला गया, उस समय आगे पीछे भी कोई कॉल उनके बीच में नहीं हुई। ये फॉरेंसिक डेटा कह रहा है, फॉरेंसिक रिपोर्ट आ गई है। यानी कि फॉरेंसिक रिपोर्ट मैंने कहूँ, मैं ये कहूँ कि ये जो फ़ोन कंपनी है उनकी कॉल रिकॉर्ड्स आ गई हैं, उन कॉल रिकॉर्ड्स में कुछ नहीं निकला। इसलिए एनसीबी की जो स्पेशल एसआईटी बैठी थी sameer wankhede के लिए, विजिलेंस बैठी थी sameer wankhede के लिए, उसने साफ स्टेटमेंट दे दिया है। सोर्सेस ने बताया कि उन्होंने ये बताया है कि प्राइमा फेसाई कोई उनके बीच में कॉल रिकॉर्ड नहीं हुई और सेल का जो भी स्टेटमेंट आया है वो स्टेटमेंट झूठे हैं। आप समझ सकते हैं कि सेल को सामने करके सरकारी अधिकारी को फंसाने का प्रयास किया कि सरकारी अधिकारी किसी न किसी तरह से प्रेशर में आ जाए। दूसरा, उसके बर्थ, उसकी जाति, उसके रिलीजन को आधार बनाकर, उसके परिवार को करप्ट बताकर, मालदीव में वो घूमने गए उस बात को लेकर, इनके उनके संबंध हैं इस बात को लेकर, बहुत सारी बातें कि इतना कोई सरकारी अधिकारी जो करप्ट होता है वो झेल नहीं पाता है, उसमें इतनी ताकत नहीं होती है कि वो इन मामलों को, को बर्दाश्त कर ले और कहीं ना कहीं वो समझौता करके मामले को टाल देता है। लेकिन sameer wankhede, मुझे लगता है, मेरा अपना विचार है, आगे इन्वेस्टिगेशन होगा तो वो पता लगेगा, sameer wankhede अपने पुख्ता और सही इरादों पर सही तरीके से डील कर रहा था और सही तरीके से उसके पास किसी भी प्रकार का कोई करप्शन का मामला नहीं था। ऐसा एनसीबी ने पहले भी कोर्ट में भी लगाया कि sameer wankhede के खिलाफ ऐसा कोई ना ही प्रॉपर्टी का मामला, ना ही आय से अधिक इनकम का मामला और ना ही कोई करप्शन का मामला अभी तक सामने आया है और वो क्लीन छवि के हैं। ये हाई कोर्ट में लगाया था एनसीबी ने। अब आप समझ सकते हैं कि ये चीज़ें जो सामने आ रही हैं, इनसे ये बिल्कुल साफ लग रहा है कि sameer wankhede और उनका परिवार जिस प्रकार से लड़ रहा है वो एक विजेता की तरह सामने आए हैं। और जिस तरह से केंद्र की एनसीबी एजेंसी ने, संजय सिंह ने काम करना शुरू किया है और ये सब मामले खोलने शुरू किए हैं, उससे बिल्कुल साफ लग रहा है कि अब नवाब मलिक खुद बहुत बुरे फंस चुके हैं। वो उनके पास अब जवाब कहाँ से लाएंगे, वो कैसे इसको सॉल्व करेंगे पता नहीं, वो अपना क्लेरिफिकेशन कैसे देंगे, हाई कोर्ट को वो कैसे फेस करेंगे, और ऐसा ना हो कि मैलिशियस प्रोसिक्यूशन के केसेस उनके खिलाफ लग जाएं, ऐसा ना हो कि वो देश को बरगलाने, देश को गुमराह करने और न्यायालय को गुमराह करने के आरोपी हो जाएं। क्योंकि न्यायालय ने कहा यू आर ए Minister, तुम बड़ा, मतलब ये बड़ी बात होती है इसमें, हाई कोर्ट ने कहा तुम एक Minister हो, एक जिम्मेवार आदमी हो, और जिम्मेवार और Minister होते हुए इस तरह के लूज टॉक करना तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। तुम लोगों को इस प्रकार से गुमराह नहीं कर सकते। तुम्हारे पास कोई ठोस एविडेंस नहीं है जिसके आधार पर तुम कह सको कि तुमने जो कुछ भी sameer wankhede के खिलाफ कहा है उसमें कोई जान है। मुझे लगता है कि अब, अब नवाब मलिक का समय आ गया है। अब एनसीपी को चाहिए, अब महाराष्ट्र सरकार को चाहिए कि वो नवाब मलिक को डिसमिस करे इस आधार पर कि एक जिम्मेवार अधिकारी देश को गुमराह कर रहा था, एक सरकारी कर्मचारी के काम में बाधा पहुंचा रहा था और वो सरकारी कर्मचारी और पूरी एक एजेंसी के ऊपर आरोप लगा रहा था। That is an defamation case of NCB, narcotic control bureau पर डी, का डिफेमेशन हुआ है, उसकी पूरी क्रेडिबिलिटी दांव पर लगाई, सरकार की क्रेडिबिलिटी दांव पर लगाई, उसके हजारों कर्मचारियों की क्रेडिबिलिटी दांव पर लगाई। इन सभी बातों को लेकर इनके खिलाफ भी अब डिफेमेशन ऑफ गवर्नमेंट एजेंसी का केस चलना चाहिए। इनको सस्पेंड करना, इनको, इनको इनसे इस्तीफा लेना चाहिए या इनको मिनिस्ट्री से बाहर करना चाहिए। दोबारा चुनाव लड़ने से भी इनको बैंड कर देना चाहिए, क्योंकि इस प्रकार के व्यक्ति अगर सरकारों में बैठेंगे जो अपने ही सिस्टम को गलत तरीके से प्रेजेंट करते हों तो क्या इनका क्या क्या ये देश को रिप्रेजेंट करेंगे और क्या ये देश को चलाएंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।